Hello and welcome to mirch masala. आज हम बनाएंगे दिवाली स्पेशल चीवडा। सालों साल से परफेक्ट टेस्ट के साथ बना मेरे सासू माँ के हाथ का ये चीवडा सभी को बहुत ही पसंद आता है। टेस्ट में बिना कॉम्प्रोमाइज़ करे परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ वो ये चिवड़े को इतना हेल्दी बनाती है कि बच्चों से लेके बूढ़ों तक सभी को ये बहुत पसंद आता है। इसे बनाने के लिए हमने लिया है आधी कटोरी काजू, आधी कटोरी बादाम, दो से तीन लाल सूखी मिर्च, थोड़ा जीरा, दलिया आधी कटोरी, पौनी कटोरी जितना हमने लिया है मूंगफली, और लिया है कड़ी पत्ता, सफ़ेद तिल लिए हैं थोड़े, और लिया है हींग। हींग से हमारा चूड़ा पचने में एकदम आसान बनेगा। आप चाहो तो इसमें से काजू और बादाम स्किप भी कर सकते हो। अब चूड़ा बनाने के लिए हमने लिया है पतला पोहा आधा किलो। अब पतले पोहे को हमने अच्छे से छान के साफ़ कर लिया है। पतले पोहे को धूप में सुखा के चूड़ा बनाए तो ये इसका चूड़ा बहुत ही अच्छा बनता है। पर यदि आपके घर में धूप ना आती हो तो आप इसको सेक के अच्छे से बना सकते हैं, जिससे आपका चूड़ा बहुत क्रिस्पी बनेगा। सेकते वक्त हमने पोहे में थोड़ा नमक और तेल डाला है, जिससे हमारा पोहा जल्दी से सेक के तैयार हो जाए। अब इसको नमक और तेल डाल के अच्छे से चलाते रहना है। कंटिन्यू चलाने से जलेगा नहीं और जल्दी से क्रिस्पी बन जाएगा। चलो हमारा पोहा पूरा सेक के तैयार है। अब हमने कढ़ाई में तेल ले लिया है। कुछ इंग्रेडिएंट्स हम तल के पोहे में मिक्स कर देंगे। काजू को तलने के लिए बहुत गर्म तेल की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि काजू ये जल्दी से काले हो जाते हैं। इसलिए हमने स्टार्टिंग में थोड़े कम तेल में हम इसको हल्का ब्राउन करके निकाल लेंगे। हमारे काजू अब हल्के ब्राउन हो गए हैं। अब हम हमारे पोहे में इसको मिक्स कर देंगे। इसके साथ हम अब तल रहे हैं दलिया। दलिया को भी अच्छे से चलाते रहेंगे। थोड़ा हल्का ब्राउन होने पर इसको भी हम निकाल के हमारे पोहे में ऐड कर देंगे। दलिया हमारा हल्का ब्राउन कलर का हो गया है। अब इसको निकाल के हम पोहे में मिक्स कर देंगे। इसी प्रकार हम हमारे बादाम भी तल लेंगे। इसको भी थोड़ा ब्राउनिश होने तक हमको तल लेना है और हमारे पोहे में इसको मिक्स कर देना है।
अब हम तलेंगे हमारे मूंगफली के दाने। मूंगफली के दाने हम तल रहे हैं। इसको भी थोड़ा हल्का लाइट ब्राउन होते ही हमको निकाल लेना है। मूंगफली के दाने तलते वक्त हमको गैस को ज़्यादा फास्ट नहीं रखना है, क्योंकि ये जल्दी से काले पड़ जाते हैं। हमने सभी चीज़ों को तल के पोहे में मिक्स कर दिया है। अब हम जाएंगे तड़का बनाने की प्रोसेस की ओर। उसके लिए हमने तेल में जीरा डाल दिया है। जीरा अच्छे से चटकने के हमने इसमें सूखी हुई दो से तीन लाल मिर्च डाल दी है। अब इसको हम एक बार घुमा लेंगे। मिर्ची को अच्छे से अलट पलट करके सेक लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता हम इसमें ज़्यादा डाल रहे हैं, इससे हमारे चूड़े में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। कड़ी पत्ता अच्छे से तड़कने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हींग और सफ़ेद वाले तिल। अब इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। और हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप चाहे तो आप इसमें मिर्च पाउडर ज़्यादा ऐड भी कर सकते हैं। अब ये जो तड़का है हम वो हमारे पोहे के ऊपर डाल देंगे। अब इसमें हमने ऐड किया है स्वादानुसार नमक। अब इसमें हम डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच चीनी। चीनी से हमारे चूड़े में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। चलो अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो बड़े स्पून की मदद से हम ऊपर से नीचे तक इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा चीवडा कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। मेरे सासू माँ के हाथ का सालों पुराने ट्रिक से बनाया गया ये चीवडा बनाने में जितना इजी है, टेस्ट में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। एक बार इस मेथड से ज़रूर ट्राई कीजिए। हर बार आप यही मेथड इस्तेमाल करना चाहेंगे। जो पहली बार चीवडा बनाना सीख रहा है वो भी इजीली ये चीवडा बना सकता है। तो खाए खिलाए और मस्त रहिए। और जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन क्लिक करिए, जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो देखिए आधा किलो पोहे से हमारे स्टील का पूरा डब्बा भर चुका है और सर्व करने के लिए ये एकदम रेडी है। खाइए और एंजॉय करिए।